मैं भारत को भारतेता की माननेतों के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उसी काम में लगा हुआ हूँ, इन महाँ शब्दों को कहने वाले भाई स्वर्गे श्री राजीर दिश्षित जी को यह चैनल सनातन भारत समर्पित है, तथा उनहीं से प्रेडित होकर इस च आपना की गई है, जै श्री राम, मैं हिमानी वश्षिष्ट आपका सनातन भारत चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ, आज हम बात करेंगे कि अगर हमारे हमें खाने में अरूची है, और कब्ज है, अफारा है, और हमें पने केशों को लंबा करना है, बालों को ल हम जाते हैं कि हमारे रंग में निखार आ जाए, हम गोर्वन दिखें, तो उसके लिए बहुत साधरन सा एक भोजन में आपको बता रही हूँ, वो भोजन है मूली, अब कैसे सेवन करना है इसका, पहली बात तो मूली हर किसी को सुन नहीं करती है, हर कुछ लोग ऐसे हैं, जिन के लिए अनुखुल नहीं है, तो यह प्रयोगन के लिए नहीं है, तो हमें कैसे सिस्तेमाल करना है, हम दो पहर के भोजन के बाद में, हम आधी एक मूली काटकर हम काला नमक लगा लिए और काले मिच लगाकर हम उसका सेवन करेंगे, मूली का, और कितने जनों तक, कम स से कम तीन-चार महीने तक पहले महीने से आपके जो शरी में कब्ज है अरूची है अफारा है यह सब बंद हो जाएगा तीन-चार महीने से बंद कीजिए इसका फाइदा रहेगा बहुत ही साधरानिसा पर बहुत ही इफेक्टिव उपाय है आप इसे कीजिएगा जो भी आपक को अनुभव हो उसे कमेंट बुक्स में शेयर कीजिएगा ताकि अन्य रूप भी लाभान दीतों यह देखकर तो अभी के लिए आपसे अलवीदर लेना चाहूंगी धन्यवाद